Welcome to shobhit agarwal classes. देखिए आज ये पार्ट फर्स्ट है, काफ़ी अच्छा idioms और फ्रेज का ये टॉपिक है और SP Bakshi की बुक को हम यहाँ पर डील करेंगे। और ये सिर्फ TGT, PGT, SSC bank exam के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहे वो NVS की EVS किसी भी लेवल का एग्ज़ाम हो, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, जहाँ पर ग्रामर जनरल इंग्लिश आती है और जहाँ पर वोकैब आती है, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये मैं अपने सारे एक्सपीरियंसेस, अ, चैनल के माध्यम से शेयर करता हूं, तो जो भी नए व्यूअर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। हम डील करेंगे SP Bakshi, इसमें लगभग 1000 से ज़्यादा idioms और phrases जो हैं वो दिए हुए हैं। आपको टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उसे भी ज़रूर फॉलो कर लें। वहाँ पर आपको मैं सर्टेन PDFs और वीडियो के लिंक वहाँ पर शेयर करता हूँ आपके साथ, और भी चीज़ें आपके साथ शेयर करता हूँ। और आपके सामने मेरा इंट्रोडक्शन है ही, ये सब चीज़ें। देखिए सबसे पहला जो आज जो ए सीरीज़ का जो टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, एट वंस विट्स एंड, इसका मतलब होता है परप्लेक्स्ड, कंफ्यूज, ठीक है, इसका मतलब होता है कंफ्यूज। आप एग्जाम्पल के माध्यम से भी देख सकते हैं। एट वंस विट्स एंड का मतलब है परप्लेक्स, जब कोई कंफ्यूज हो कोई व्यक्ति। जैसे Sohan was at his wits end to find that his younger brother has taken poison, ठीक है, समझ गए होंगे, क्लियर है। इजी सा यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं इस बुक में। एट वंस फिंगर टिप का मतलब होता है कंप्लीट नॉलेज। जब किसी को किसी भी टॉपिक की कंप्लीट नॉलेज हो उसे कहा जाता है, कहते हैं ना फिंगर टिप पर है ये चीज़ तो मेरे, तो वही है यहाँ पर। All the rules of synthesis are at his finger tips at the spur of the moment, इसका मतलब होता है विदाउट डिले, किसी भी कार्य को बिना देरी के करना। In an interview we must reply at the spur of the moment, interview में हमें बिना किसी डिले के जवाब दे देना चाहिए। ऑल इन ऑल का मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट, हिंद में इसे कहा जा सकता है सर्वे सर्वा। As he was the only son in a big family, he was all in all in his home. At close quarters, at close quarters का मतलब होता है क्लोज एग्जामिनेशन, ठीक है। जब समय आए किसी चीज़ का, जब समय आए, जब किसी चीज़ की कोई ज़रूरत हो, परीक्षा की घड़ी एक तरीके से आप इसे कह सकते हैं। Many of my friends proved selfish at close quarters, जब परीक्षा की घड़ी मेरे ऊपर थी तो मेरे समय में जो बहुत सारे जो दोस्त थे वो सेल्फिश प्रूव हुए। एप्पल पाई डिसऑर्डर का मतलब, एप्पल पाई ऑर्डर का मतलब होता है बिल्कुल सुव्यवस्थित तरीके से। On the eve of inspection everything was kept in apple pie order, ठीक है। Above board, honest and straightforward, he is known for his above board conduct, वो अपने ईमानदारी भरे और स्ट्रेट फॉरवर्ड कंडक्ट के लिए जाना जाता है। अबव ऑल सबसे पहले, before everything else, above all इससे सबसे पहले, he is blunt and daredevil, वो ब्लंट है और फियरलेस है। डेयर डेविल होता है फियरलेस होना।
ना। As fit as a fiddle, इसका मतलब होता है जब कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और हेल्दी हो उसे कहा जाता है as fit as a fiddle. He has recovered from illness and now he is as fit as a fiddle. Now उसने अपना जो इलनेस से रिकवरी कर ली है और अभी वो स्ट्रॉन्ग और हेल्दी है। एज रैंडम का मतलब होता है एमलेसली, एमलेसली, ठीक है। Militant fired at random, random मतलब होता है कि एमलेसली किसी चीज़ को करना जहाँ पर आप एम ना कोई चीज़ बना के चलें और वहाँ पर आप या आप कोई टारगेट आपके पास ना सिलेक्ट हो और आप उस टारगेट के बिना, बिना किसी एम के कोई कार्य करें, होता है एट रैंडम। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर हो जाएगा। Militant fired at random killing a lot of innocent person, जो बिना किसी एम के मिलिटेंट्स ने फायर किया, कई सारे इनोसेंट पर्सन उसमें मरे। एट अ लूज एंड का मतलब होता है अनऑक्यूपाइड आइडल, निकम्मा भी उसे कहा जा सकता है जब कोई कार्य के बिना हो। Nowadays he is at a loose end because he has wound up his business, उसने अपने बिजनेस को नष्ट कर लिया है, ख़त्म कर दिया है और वो अब इस समय निकम्मा है या फिर बिना किसी कार्य के है। यहाँ तक I hope clear हुआ होगा। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। एट लॉगर्स हेड्स का मतलब होता है to be strife, to be at strife. Parents of our sorry partners of our firms are at loggerhead these days. Strife पर होना, हड़ताल पर होना है ना। एट लॉगर्स हेड का मतलब होता है हड़ताल पर होना। पार्टनर जो हमारे फर्म्स के हैं इन दिनों वो हड़ताल पर हैं। स्ट्राइफ, स्ट्राइफ का मतलब होता है सॉरी स्ट्राइक होता है, एक वर्ड होता है स्ट्राइफ। यहाँ पर हम इस वर्ड को यह समझेंगे, टू बी स्ट्राइफ का मतलब होता है झगड़ा। जो पार्टनर्स हैं फर्म्स के वो इस समय जो हैं वो झगड़े पर हैं। एट ओड्स, एट ओड्स का मतलब डिस्प्यूट, ठीक है, झगड़ा। Members of the groups group were at odds over the selection procedure. जो मेंबर हैं ग्रुप के वो डिस्प्यूटेबल हैं, डिस्प्यूट है उन्हें selection प्रोसीजर पर, ठीक है। मेंबर्स डिस्प्यूट होना, डिस्प्यूट होना। An apple of discord cause of quarrel, झगड़े का कारण, झगड़े की जड़, जो कहते हैं हिंदी में हम राड की जड़, <laughs> वो है ये। Ancestral property is an apple of discord, discord between two sister. दो बहनों के बीच में झगड़े की जड़ क्या है? उनके पूर्वजों की संपत्ति। एट क्रॉस पर्पस का मतलब होता है हैविंग कॉन्फ्लिक्ट इंटेंशन। जब हमारे जो इंटेंशन होते हैं जब वो कॉन्फ्लिक्ट पर हों, विरोधाभासी हों, होता है एट क्रॉस पर्पसेस।
How can there be peace in their family when husband and wife are at cross purposes. किस तरीके से एक फैमिली में शांति रह सकती है जबकि हस्बैंड और वाइफ जो हैं वो कॉन्फ्लिक्ट इंटेंशन रहते हैं, रखते हैं। आफ्टर वंस ओन हर्ट, अपने किसी को हम पसंद करना, हमारी पसंद एक तरीके से आप कह सकते हैं, किसी की पसंद, अपनी एक पसंद। When Deepa met a man after her own heart, जब दीपा ने अपने जिसे वो पसंद करती थी उससे मिली, she got married to him, वो उसने उससे शादी की। At the bottom of, at the bottom of का मतलब होता है रेस्पॉन्सिबल फॉर, किसी कार्य के लिए रेस्पॉन्सिबल होना। It was found later the Shanu was at bottom of the whole trouble. बाद में रेस्पॉन्सिबिलिटी किसकी आई? शानू की। जो भी कार्य, जो भी समस्या रही या ट्रबल हुआ, उसका मेन रेस्पॉन्सिबल था Shanu. At a loss, loss का मतलब होता है टू बी, जो डिसाइड ना कर सके, वही है परप्लेक्स का टाइप है, जब कोई डिसाइड ना कर सके whether what he want to do, कि वो क्या करे, है ना, वो जब आप कंफ्यूज हों। I am at loss to know what to do. At daggers drawn का मतलब होता है बिटरली एनिमिटी, बिटर एनिमिटी, बहुत ज़्यादा कट्टर दुश्मनी है ना। Quarrel between the two brothers has grown more bitter now and they are at daggers drawn. जो झगड़ा है दो भाइयों का वो और ज़्यादा कड़वा हो गया है और वे अब बिटर एनिमिटी हो गए हैं, बिटर दुश्मन हो गए हैं। एट लास्ट का मतलब हो जाए जब किसी को, जब कोई भाग जाए, प्रिजन से भाग जाए, जेल से भाग जाए। People keep their dogs at large at night. At sea का मतलब होता है applied to a person confused. At sea का मतलब वही है परप्लेक्स होना, कंफ्यूज हो जाना। At add fuel to the flames और fire, to make matter worse, जब किसी कार्य को और ज़्यादा बदतर कर देना। Attempt to suppress the agitation of strikers only added fuel to the flames. Attempt करना जो एगिटेशन है स्ट्राइकर का, स्ट्राइकर का जो एगिटेशन है उसे सरप्रेस करने का, उसने और क्या किया, मामले को और ज़्यादा ख़राब किया। एट सिक्स एंड सेवन का मतलब होता है तितर बितर एक तरीके से। There were there was a robbery in our neighbourhood last night when I entered the house to inquire everything was at six and seven. जब एंटर किया हाउस में इंक्वायरी के लिए, सब कुछ वहाँ पर तितर बितर में भरा हुआ था। एज्यूम ईयर का मतलब होता है प्रिटेंड सुपीरियरिटी। जब किसी कार्य के प्रति, जब किसी भी कोई भी व्यक्ति दिखावा करे सुपीरियर होने का, होता है assume airs. Rich are in habit of assuming airs in the presence of their poor relation. जो रिच हैं वो उनकी आदत कैसी होती है, एज्यूम ईयर्स, प्रिटेंड करते हैं वो सुपीरियरिटी के पुअर रिलेशंस के बीच में, ठीक है, पुअर रिलेशन जो उनके गरीब रिश्तेदार हों उनके सामने वो सुपीरियरिटी दिखाना चाहते हैं। आर्ग्यूआइज का मतलब केयरफुल होना बहुत ज़्यादा या ऑब्जर्वेंट होना। As a politician he is argued eyes argued and never overlooks even a small matter. एक पॉलिटिशियन के रूप में वो बहुत ज़्यादा केयरफुल हैं और कभी भी किसी भी छोटे मुद्दे को वो हल्के में नहीं लेते। At stone's throw very close का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा नज़दीक। My friend's house is at stone's throw from mine. मेरे घर, जो मेरे मित्र का जो घर है वो मेरे घर से काफ़ी करीब है, क्लोज है। बाई कुक और बाई हुक और क्रुक किसी भी तरीके से, ठीक है, साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से। By one means or another he determined to obtain first division in his class by hook or by crook. वो डिटरमाइंड है किसी भी तरीके से उसे फर्स्ट डिवीजन लेनी है क्लास में किसी भी तरीके से। Bear the brunt brunt of का मतलब होता है to bear the main shock of, सहना, मुख्य आघात को सहना वो होता है bear the brunt of. Poor have to bear the brunt of increasing price, जो बढ़ते हुए दाम हैं गरीबों को उसका आघात जो होता है सहना पड़ता है। बेल द कैट, जो भी सबसे पहला व्यक्ति first step to at personal risk, किसी भी अपने व्यक्तिगत रिस्क पर कोई पहला स्टेप लेना, एक तरीके रिस्क ले लेना होता है बेल द कैट। कौन बिल्ले को घंटी बांध देगा, वही। Many people can boast of their bravery, बहुत सारे लोग अपनी ब्रेवरी पर डींग हाँक सकते हैं, लेकिन few can bell the cat, लेकिन कुछ ही लोग जो होते हैं स्टेप ले सकते हैं, पहला रिस्की भरा स्टेप ले सकते हैं। बिड डेफियंस का मतलब होता है इग्नोर करना, इग्नोर करना, अवज्ञा कर देना। Rohan bid defiance defiance to his father's wish, Rohan ने अपने पिता की विश को अवज्ञा की। Becoming a doctor instead become became an engineer, वो इंजीनियर बनाना चाहते, वो डॉक्टर बनाना चाहते थे, बजाय वो क्या बना, इंजीनियर बना। ब्लो वंस ट्रम्पेट, ट्रम्पेट का मतलब था अपनी प्रशंसा खुद करना। No one likes to talk those who are always blowing their own trumpet, जो कोई भी व्यक्ति उनसे बात नहीं करना चाहता जो अपनी प्रेज या अपनी फेंकते रहते हैं, अपनी तारीफ़ें के पुल लगाते रहते हैं। चलिए, आई होप स्टार्टिंग का सेशन था, फर्स्ट वीडियो थी, आई होप आपने पसंद किया होगा। तो जो भी नए व्यूअर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you very much, bye bye.